ओके क्या आपको पता है कि भारत की international borders दुनिया की one of the most craziest borders में से एक है Indian international border कुछ extreme climate condition, 1000 मेटर की heights और कुछ densely populated इलाकों से गुजरती है जिसे भारत के लिए अपनी borders को maintain करना काफी challenging हो जाता है हाला कि भारत दुनिया का सात्वा सबसे बड़ा देश है लेकिन भारत की total 15,200 km की international border दुनिया में third longest है रशिया और चाइना की borders के बाद तो आज हम बात करेंगे भारत की crazy geographical borders के बारे में माईने में स्वेनिल और आपने अभी भी जोइन किया है The Graphic Art अगर आपको एसे ही interesting topics पसंद है तो क्यों ना आप हमारे चैनल को subscribe कर दे प्योके पर क्लेम करता है इसलिए officially अफगानिस्तान भी इंडिया की neighboring country है भारत के पास अपने 15,200 km की land border के अलावा 7,515 km की coast line भी है जिसे भारत additional दूसरे चार देश मालदीव, स्रीलंका, थाइलेंड और इंडोनेशिया से maritime boundary भी शेयर करता है history, culture और religion ने भारत की borders को define करने में important role play किया है इंडिया की पाकिस्तान से लगने वाली border दुनिया की one of the most sensitive और dangerous borders में से एक है like we literally see it from space Indian government द्वारा border पर 15,000 poles पर देड़ लाख orange lights लगाए गये है जिसके कारण भारत पाकिस्तान की border space से भी clearly visible है ये lights illegal cross border activities जैसे की arm trafficking और smuggling को रोकने के लिए लगाए गये है 3,323 km लंबी ये इंडो पाक border दुनिया की 9th longest border है border का southernmost point Arabian Sea में Sir Creek से शुरू होता है गुजरात के कच्छ और सिंद के सुजावल districts के बीच बसे इंडस रिवर डेल्टा में ये इंडो पाक border भारत की दूसरे regions की border से थोड़ी अलग है यहाँ actually border fencing नहीं है जो के यहाँ की physical condition के कारण लगा भी नहीं सकते यहाँ की canals और khाडिया कई बार border cross करती है उपर से high tight के दोरान ये पूरा इलाका ही पानी में डूप जाता है जिससे fencing तो नहीं लग सकती और उपर से BSF के जवानों के लिए यहाँ patrolling करना भी काफी challenging हो जाता है और यहीं है इंडिया पाकिस्तान का second major dispute सर क्रिक डिस्प्यूट 96 km लंबी इस सर क्रिक खाड़ी पर पाकिस्तान पूरी तरह claim करता है लेकिन भारत के according border खाड़ी के बीचो बीच है सर क्रिक से आगे यह border इस्ट की और शकूर लेक के बीचो बीच से जाती है इस border पर नजर रखने के लिए इंडियन गवर्नमेंट द्वारा इंडो पाक बॉर्डर रोड बनाई गई है जो आगे गुजरात स्टेट हाईवे 45 से जुडती है शकूर लेक से आगे इंडो पाक बॉर्डर रण ओफ कच से गुजरती है कच डेजर्ट 22,000 स्क्वेर किलोमेटर में फेला है गुजरात से पाकिस्तान की टोटल 553 किलोमेटर की बॉर्डर है जिसमें से सिर्फ आधी बॉर्डर पर ही फेंसिंग की जा सकी है क्योंकि यहां के वन अफ दे मोस्ट डिफिकल्ट जियोग्राफिकल इलाके और हार्श वेधर फेंस बॉर्डर बनाने और मेंटेन करने में अडचन पेदा करते है रन अफ कच का यह बॉर्डर इलाका खारे पानी, कीचर्ड और अब्वियसली एक्स्ट्रीम डेजर्ट टेंपरेचर से भड़ा पड़ा है इसी डिफिकल्ट कंडिशन के कारण यहां की पोपिलेशन डेंसिटी भी काफी कम है और दूर दूर तक यहां कोई नजर नहीं आता जिसका रिजल्ट यह है कि यह बॉर्डर काफी पीस्फुल रही है गुजरात से आगे बॉर्डर राजस्थान में एंटर करती है राजस्थान की पाकिस्तान के सिंध और पंजाब प्रोविंस के साथ करीबन 1048 किलो मिटर की बॉर्डर है यह बॉर्डर राजस्थान के चार डिस्ट्रिक्स बाढ़मेर, जैसलमेर, बिकानेर और श्री गंगानगर से गुजरती है जहां टेंपरेचर 50 डिग्री से जादा रहता है थार डेजर्ड करीबन 2 लाख स्क्वेर किलो मिटर में फेला है राजस्थान में पूरी बॉर्डर पर फेंसिंग हो चुकी है हाला कि यहां के 50 डिग्री से जादा एवरेज डे टाइम टेंपरेचर के कारण वी डोंट नो कि मेटालिक फेंसिंग कब तक चल पाएगी उपर से 32 किलोमिटर के जेसल मेर बाड मेर सेक्टर में रेट की आधी आती रहती है जिसके कारण फेंस बॉर्डर रेट में दब जाती है लेकिन BSF के जवानों की continuous patrolling से इसका पता चल जाता है और तब बॉर्डर को re-align कर दिया जाता है राजस्थान से ही थार एक्सप्रेस चलती है जिसकी सर्विस 2006 में शिमला एग्रिमेंट के बेजिस पर शुरू हुई थी थार एक्सप्रेस कुछ इकलोते rail connections में से एक है जो इंडिया इन पाकिस्तान को जोडते है थार एक्सप्रेस के अलावा सिर्फ समझोता एक्सप्रेस है जो दिल्ली टू लाहोर जाती है थार एक्सप्रेस भगत की कोठी जोथपूर से शुरू होकर मुनाबाव, जिरो पॉइंट, मीरपूर खास, हैदराबाद और कराची तक 709 किलोमेटर का अंतर काटती है राजस्थान के श्री गंगानगर से आगे बॉडर पंजाब के ग्रास लेंड में प्रवेश्च करती है पंजाब के 6 डिस्ट्रिक्स, हजिलका, फिरोस्पूर, तरंतारन, अमरित्सर, गुर्दास्पूर और पठान कोट से पाकिस्तानी पंजाब प्रोविंस की बॉडर लगती है करीबन 553 किलोमेटर की ये बॉडर ज्यादातर फार्म लेंड से गुजरती है और पूरी तरह फेंजड है लेकिन रावी और सतलुज नदी का कुछ हिस्सा इंडिया पाकिस्तान की नेचरल बॉडर बनाता है और यहां BSF द्वारा गार्ड करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है इसलिए ये बॉडर काफी सेंसिटिव साबित हुई है 2021 में सबसे ज़्यादा ड्रोन साइट, घुस्पेट की आशंका और हत्यारों के साथ नार्कोटिक्स के पकड़े जाने की सबसे ज़्यादा सूचना यहीं से मिली थी इसकी अलावा यहीं पर अमरित सर के अटारी विलेज में है भारत की most famous अटारी वागा बॉर्डर जहां हर रोज world famous बॉर्डर रिट्रीट सेरिमनी मनाई जाती है यहां तक की बॉर्डर इंडिया और पाकिस्तान दोनों ही देशों द्वारा officially recognized है इससे आगे जम्मू कश्मीर शुरू होता है और फिर मामला थोड़ा complicated हो जाता है पंजाब से कटना, सांबा और जम्मू तक की करीबन 200 km की बॉर्डर को इंडिया रिकोगनाईस करता है बट पाकिस्तान रिकोगनाईस नहीं करता as a claim over full जम्मू कश्मीर जम्मू से आगे line of control LOC स्टार्ट होती है जोके de facto ceasefire line है जो 1947 में इंडो पाक वोर के बाद बनी थी करीबन 700 km लंबी LOC कश्मीर वैली में राजोरी, पूंच, बारामुला, कुपवारा और बांधीपोर के forested mountains और rivers से गुजरती है आगे border कारगिल से होते हुए लेह में NJ9842 में end होती है यह पूरा इलाका 4000 प्लॉस मिटर उंचा है इस से आगे काराकोरम रेंज स्टार्ट होती है और यहाँ है Siachin Glaciers 1984 से यह पूरा इलाका भारत के कंट्रोल में है यहाँ temperature minus 60 degree Celsius तक पहुँच जाता है This point is one of the most extreme border point in the world Indo-Park border is literally craziest Siachin से आगे यह border Chinese border को touch करती है और यहाँ से line of actual control LSE start होती है Another de facto border जो के 1962 के Sino Indian War के बाद बनी थी Currently China और India के बीच करीबन 3,488 km की border है जो के unmarked है यानि कोई physical fencing नहीं है Border के आसपास low population density और negligible cross border trade की वजह से दोनों ही देशों के लिए border management कोई serious challenge नहीं खड़ा करता और उपर से 6000 प्लस मीटर उंचे हिमालियन माउंटेन दोनों देशों के बीच natural barrier बनते है But still India-China border दुनिया की सबसे लंबी disputed border है इंडिया अकसाई चीन पर claim करता है जबकि चाइना अरुनाचल प्रदेश पर सीनो इंडियन border तीन सेक्षन में divided है LSE काराकॉरम रेंज के east में दौलत बेग ओल्डी से शुरू होती है और south की और गलवान वैली hot springs से होते हुए पैंगोंग लेक तक जाती है यहीं गलवान वैली में 2020 में चाइनीज और इंडियन soldiers के बीच major clashes हुए थे आगे वो हिमाचल प्रदेश के लाहोल स्पिती और किन्नोर डिस्रिक्स से लगती है यहां करीबन 200 किलोमेटर की चाइनीज border है अनलाइक लगदाक हिमाचल की तिबेट के साथ border काफी एक्स्टी मिलाकों में है यहीं हिमाचल के कुछ सबसे उंचे mountains यो पुर्गील और गया आते है और सिर्फ कुछी points है जैसे कि शिपकीला और कौरिक पास जो इन mountains के दूसरे side border पार पहुंचा सकते है वैसे कई centuries से तिबेट और हिमाचल के traders के बीच ancient silk route जो शिपकीला से गुजरता है वहाँ से trade होती आ रही है COVID से पहले तक भी इस पास से ज़्यादा तर बुलन हेंडलूम आइटम्स जैसे कि blankets और कारपेट्स की 8 करोड से ज़्यादा रुपियों की trade होती थी हिमाचल से आगे border उत्तराखंड के तीन डिस्ट्रिक्स उत्तरकाशी, चमोली और पिथोरागड से गुजरती है यहाँ इंडो चाइना border 345 किलोमिटर लंबी है यहीं पिथोरागड डिस्ट्रिक्स में लिपूलेक पास है जो उत्तराखंड की ब्यान वेली को तिबेट से जोड़ता है इसी पास से केलाश मांसरवर यातरा का रूट भी पास होता है और इसी के साथ यहाँ इंडो चाइना border का western और middle section खत्म होता है और नेपाल border start होती है लेकिन भारत की चाइना से border eastern sector में भी है सिक्किम के साथ चाइना की 220 km की border काफी sensitive है यहाँ कई बार classes हो चुके है एक्चुली यहाँ मोजूद डोकलाम प्लेटो डिस्प्यूट का main reason है डोकलाम बे मोजूद चुंबी वैली पूरे हिमालाई में strategically most important place है क्योंकि यहाँ से इंडिया का important सिलिगुरी corridor काफी नजदिक है जहाँ से north east इंडिया main lane इंडिया से connected है सिक्किम के east सिक्किम districts में नाथू ला पास है जो के उन only three passes में से एक है जहाँ से इंडिया चाइना के beach trade होती है and last में अरुनाचल प्रदेश की border है जो के 1126 किलोमीटर लंबी है और वो अरुनाचल प्रदेश के 10 districts को touch करती है यहाँ भी physical और geographical reasons की वजह से fixed boundary नहीं है अगर इंडिया और चाइना uninhabitable desert लद्दा के लड़ सकते है तो अरुनाचल प्रदेश में तो great cultural diversity और political history रही है यह region centuries से एनिमिस्ट, Christians, Hindus और Tibetan Buddhist का घर रहा है और उपर से यहाँ great water और natural resources भी है अगे let's move towards Nepal one of the most peaceful border of India 1770 km लंभी इंडो नेपाल border 1860 में नेपाल और बिटिश राज के बीच हुई सुकोवली टीटी के मुताबिक है इंडो नेपाल border लिपू लेक के पास इंडिया नेपाल चाइना के ट्राय जंक्शन पॉइंट से शुरू होती है आगे border शारदा रिवर के साथ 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 वेस्ट डायरेक्शन में बढ़कर हिमालयास, शिवालिका हिल्स और गंगा के मेदानी इलाकों तक जाती है उत्तराकन के पिथोरागर, चमपावद और उधमसी नगर डिस्रिक्स और नेपाल के सुदूर पश्चिम प्रोविंस के बीच करीबन 275 किलोमेटर लंबी रिवर बॉर्डर है उत्तर प्रदेश के पिलिफिद डिस्रिक्स में बॉर्डर चारदा रिवर के साथ ही साउथ इस डारेक्शन में टर्न होकर आगे बढ़ती है यहाँ यूपी के मैदानी इलाकों में लखिमपूर खेरी, भराईच, शावस्थी, बलरामपूर, शिद्धार्थनगर और महराजगंज डिस्रिक्स और नेपाल के सुदूर पश्चिम एड लुंबीनी प्रोविंस के बीच 551 किलोमेटर की बॉर्डर है आगे बॉर्डर बिहार की ओर जाती है यहां तक कई हिमालिया नदिया नेपाल इंडिया की बॉर्डर क्रोस करती है लाइक घागरा, राप्ती, गंडक, बागमती और कोसी वेस्ट बेंगाल के उत्तर दिनाचपूर और दारजिलिंग डिस्ट्रिक की 100 किलोमेटर की बॉर्डर नेपाल के प्रोविंस नंबर वन से लगती है इंडो नेपाल बॉर्डर सिक्किम से 99 किलोमेटर लगकर इस्टर्ण, चाइना, नेपाल, इंडिया, ट्राय जंक्शन पर खत्म होती है सिक्किम नेपाल की बॉर्डर पर भारत का हाइस्ट माउंटेन, कांचन जगा भी मौजूद है भारत की नेपाल के साथ ओपन बॉर्डर है, यानि दोनों ही देशों के नागरिकों को वीजा या पासपोर्ट के जरूरत नहीं पढ़ती बॉर्डर क्रोस करने के लिए हर रोज हजारों लोग बॉर्डर क्रोस करते हैं, कमर्शियल और टूरिजम के काम से एक है कालापानी रीजिन जो के उत्तराखन के पितोरागर डिस्टिक में केलाश मान सरोवर रूट पर है, ये इलाका स्ट्रेटेजिक पॉइंट ओफ यू काफी इंपोर्टन्ट है, सुगोली ट्रिटी के मुताविक यहां मोजूद काली रिवर नेपाल और इंडिया की ब है, हाला कि इन डिस्प्यूट से कोई मेजर क्लेश नहीं हुआ है और दोनों देशों के बॉर्डर काफी शांत रही है, इंडो नेपाल बॉर्डर पर करीबन 20 क्रोस पॉइंट्स है, जहां से ट्रेट की जाती है, नेपाल का 60% इंपोर्ट एक्सपोर्ट हल्दिया और पिस्फुल रही है, इंडिया भूटान बॉर्डर, भूटान की सिर्फ भारत और चाइना से ही बॉर्डर लगती है, और भूटान का चाइना के साथ बॉर्डर डिस्प्यूट और कम डिप्लोमेटिक रिलेशन्स के कारण, सिर्फ भारत ही ऐसा रूट है, जिससे भूटान दुनिया से कनेक्ट हो सकता है 699 किलोमीटर लंबी इंडो भूटान बॉर्डर काफी स्टेबल है जो के सिक्किम में वेस्टन चाइना इंडिया भूटान ट्राइपोंच से शुरू होती है सिक्किम की भूटान से 32 किलोमीटर की बॉर्डर है और आगे इस्ट वर्ड डाइरेक्शन में भूटान की वेस्ट बेंगाल के कालिमपोंग, जलपाई गुडी और अलिपूर द्वार डिस्टिक से करीबन 183 किलोमीटर की बॉर्डर लगती है यहाँ अलिपूर द्वार डिस्टिक के जैन गाउंट टाउन से साउथ वेस्ट भूटान के फुंट शोलिंग को जोडने वाला रूट है और इसी रूट से इंडिया भूटान का ज्यादातर ट्रेड होता है आगे बॉर्डर आसाम के कोकराजार, चीरांग, बक्सा और उदलगिरी डिस्टिक से 267 किलोमीटर तक लगती है आसाम के डिस्टिक्स बॉर्डोलेंट टेरेटरी में आते हैं जिनका भूटान से क्लोज हिस्टोरिकल कनेक्शन है और फिलहाल भी ओपन बॉर्डर होने के कारण हर रोज कई लोग बॉर्डर क्रोस कर काम करने के लिए भूटान में जाते हैं और भूटान का भी ज्यादातर एक्सपोर्ट इनी डिस्टिक्स में होता है आगे बॉर्डर अरुनाचल प्रदेश के वेस्ट कामेंग और तवांग डिस्टिक्स से लगती है यहां वो तवांग्चू और न्यामजंग्चू नदियों के संगम से गुजरती हुई नौर्थ में चाइना भूटान इंडिया ट्राइपॉन पर खत्म होती है अरुनाचल से भूटान की 217 किलोमेटर की बॉर्डर ज्यादतर फोरेस्ट हिमालेयन माउंटेंस रीजन में आती है जहां काफी लो पोपिलेशन डेंसिटी है बात करते हैं बांगलादेश की भारत की लोंगेश इंटरनेशनल बॉर्डर बांगलादेश के साथ ही है करीबन 4,096 किलोमेटर जोके दुनिया की 5th लोंगेश बॉर्डर है आईबी बॉर्डर बांगलादेश के कुलना, राजशाही, रंगपूर, महमनसी, सेलेट और चित्तागोंग डिविजन एड इंडिया के वेशबेंगाल, आसाम, मिघालयार, त्रिपूरा और मिजरम स्टेट से लगती है 2015 से पहले तक आईबी बॉर्डर दुनिया की most complex बॉर्डर थी Because of this, तब मेंडलेंड बांगलादेश में 111 इंडियन एंक्लेव्स थे जबकि मेंडलेंड इंडिया में 51 बांगलादेशी एंक्लेव्स थे और यहीं पर था दुनिया का इकलो था 3rd order एंक्लेव दहला खागराबरी एरिया जो के बांगलादेशी गाव उपन्चो की भजनी से घिरा था और ये गाव अगें इंडियन विलेज बालापारा खागराबरी से घिरा था जो खुद अगें बांगलादेशी देवी गंज उपजिला रंगपूर डिविजन से घिरा था ये खिचिडी सेंचिरिस पहले कुछ बिहार के राजा और रंगपूर के महराजा ने बनाई थी चेस गेम में जमिन दाव पर लगा कर लेकिन में 2015 में इंडिया और बांगलादेश ने फाइनली ये सॉल्व किया जिसमें इंडिया को करीबन 4000 हेक्टर की जमिन गवानी पड़ी बट एटलिस्ट ये बॉर्डर की कॉंपलेक्सिटी तो कम हुई बॉर्डर का साउथ वेस्टन मोस्ट पॉइंट वे ओफ बेंगाल में सुन्दरवन मैंग्रोस फोरेश से शुरू होता है वेस्ट बेंगाल के नौर्थ 24 परगना और बांगलादेश के कुलना डिविजन में भुगली, पद्मा, ब्रह्मपुत्र और मेगना रिवर डेल्टा में करीबन 10,000 स्क्वेर किलोमीटर में सुन्दरवन फेला हुआ है सुन्दरवन में बॉर्डर कई वाटर वेस की बीच है जहां सिर्फ बोट द्वारा ही पेट्रोलिंग की जा सकती है आगे नौर्थ की और बॉर्डर प्लेन लेंड में एंटर करती है और यहां घनी आबादे शुरू होती है आई भी बॉर्डर के आसपास भारत की किसी भी बॉर्डर के मुकाबले काफी हाई पोपिलेशन डेंसिटी है कोलकाता से 30 किलोमीटर दूर नौर्थ 24 परगना में पेत्रा पोल बॉर्डर क्रोसिंग एशिया के वन अफ दे मोस्ट बिजियस बॉर्डर क्रोसिंग में से एक है जहां से मोस्ट अफ इंडो बांगलादेश ट्रेड होती है वेश्ट बेंगाल से बांगलादेश के करीबन 2216 किलोमीटर की बॉर्डर है जो के नदिया, मुर्शिदाबाद, मालडा, दक्षिंद दिनाचपूर, उत्तर दिनाचपूर, दारजीलिंग, जलपाईगुरी और कूछ भी हर डिस्टिक्स से लगती है यहाँ ज्यादा तरिला का मैदानी फार्म लेंड है और करीबर 600 किलोमीटर की बॉर्डर रिवरीन रिजन में आती है ओके अब आसाम से बांगलादेश की बॉर्डर दो सेक्षिंस में लगती है धुबरी और साउथ सालमारा मनकाचर डिस्ट्रिक्स में 134 किलोमीटर जिसमें से 20 किलोमीटर की बॉर्डर तो ब्रह्मपुतर रिवर से ही गुजरती है यहां का बॉर्डर नेचर काफी अलग है घने जंगलोवारी पहाडिया है जहांसे कई छोटी बड़ी नदियां मेगालाय से बांगलादेश में एंटर करती है बांगलादेश की 856 किलोमीटर की बॉर्डर त्रिपुरा से लगती है जहां हिली एरिया के साथ साथ प्लेन एरिया भी है त्रिपुरा के सभी डिस्रिक्स की बांडरी बांगलादेश से टच होती है जो बांगलादेश से करीबन 318 किलोमीटर की बॉर्डर शेर करता है यहां का अल्मोस्ट पूरा इला का highly forested है और यहां की population भी काफी कम है भारतिय स्टेट्स के लिए बांगलादेशी बॉर्डर kind of problem है हाला कि अल्मोस्ट पूरी इंडो बांगलादेश बॉर्डर highly fenced है लेकिन बॉर्डर के दोनों ही तरफ घनी आबादी है स्पेसिफिकली वेस्ट बेंगाल, आसाम और त्रिपुरा में जिसे BSF के लिए बॉर्डर management में काफी problem साती है जैसे कि हमारी western इंडो पाक बॉर्डर में बॉर्डर से 100 मीटर दूर फेंसिंग है जिसके बाद ही habitable area शुरू होता है यानि BSF के लिए 100 मीटर का clear path है petrolling के लिए जबकि यहाँ तो कई गाव ही बॉर्डर से जुड़े हुए है उपर से बॉर्डर के नजदिक रहने वाले जादतर लोग बांगलादेशी immigrants है जिन में से कई illegal smuggling से जुड़े हुए है smuggling और illegal immigration को रोकने के लिए Indian border patrols बारा controversial shoot on site policy अपनाई गई है जिसके कारण बॉर्डर पर border guards और illegal migrants के बीच violence होता रहता है कई बार BSF और BGB के जवानों के बीच भी टकरा हुआ है एंड transportation की बात करें तो 1999 में Kolkata धाका bus service टार्ट हुई एं 2001 में एकोर bus service टार्ट हुई धाका टो अगरतला क्रिपूरा की capital एंड नौर्थीस्ट की second biggest city एंड फिर 2015 में direct service Kolkata टो अगरतला वाया पेट्रापोल धाका अखोरा शुरू हुई partition के पहले तक भारत और बांगलादेश के बीच multiple railway line connection था लेकिन फिलहाल सिर्फ तीन connection है मेत्री एक्सप्रेस जो Kolkata से धाका जाती है बंदन एक्सप्रेस बिट्विन Kolkata और कुलना और मिताली एक्सप्रेस बिट्विन जलपाईगूरी और धाका एंड लास्ट इस्टन मोस्ट बोर्डर है म्यानमार के साथ इंडो म्यानमार बोर्डर 1643 किलोमेटर लंबी है जो म्यानमार के काचिन, सगेइन एंड चीन स्टेट्स जबकि इंडिया के अरुनाचल फ्रदेश, नागालेट, मनिपूर और मिजोरम से लगती है बोर्डर का नौर्दन मोस्ट पोइंट चाइना म्यानमार इंडिया ट्राइपोइंट पर है आगे साउथ वेस्ट डाइरेक्शन में बोर्डर मिश्मी हिल्स को पार करती है और यहां है भारत का इस्टन मोस्ट पोइंट चोकाना पास जो अरुनाचल के चांगलांग डिस्ट्रिक को म्यानमार से जोडता है आगे बॉर्डर नागा लेंड और मनिपूर के पटकाई और कासोम रेंज को पार करती है मनिपूर के साउथ इस्ट पोइंट से बॉर्डर शार्पली वेस्ट में टर्न हो जाती है और वेरियस रिवर्स को पार करती हुई टियाउ रिवर तक पहुंचती है मिजोरम के चमफाई डिस्ट्रिक से 159 किलोमिटर लंबी टियाउद इवर ही मियानमार मिजोरम की नेचरल बाउंडरी बनाती है चीन हिल्स के आगे बॉर्डर मिजोरम के सैया डिस्ट्रिक से वेस्ट वर्ड टन होकर इंडिया बांगलादेश मियानमार ट्राइपोइंट पर खत्म होती है हाला कि इस बॉर्डर के आसपास population density काफी लो है लेकिन इंडिया म्यानमार बॉर्डर काफी complex है ज्यादातर बॉर्डर forested mountain से गुजरती है जो के काफी porous, poorly guarded, underdeveloped और insurgency prone region में आता है और नजदिक ही opium producing area भी है जिससे बॉर्डर insurgency, drugs and arm trafficking के लिए काफी sensitive है उपर से म्यानमार के रखीने state से रोहिगया muslims के illegal immigration का भी high risk है इंडो म्यानमार बॉर्डर कई ethnic groups, cookie, chain, naga और mezos को divide करती है इसलिए यहाँ एक unique arrangement है जिसे free movement regime कहा जाता है इसमें दोनों तरफ से बॉर्डर के नजदिकी tribal लोग बॉर्डर के 16 km पार जा सकते है without any visa restriction जिसे यहाँ situation काफी confusing हो जाती है वैसे आप comment में बताए कि आपने कभी भारत के किसी भी international border की visit की है आज के लिए इतना ही I hope कि आपको यह interesting video पसंद आई हो If yes, then please do like and subscribe वीडियो एन तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद मिलते अगले interesting video में तब तक के लिए Good Bye